नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ROHIT. आर्थिक संकट के बीच श्रीलंका में राजनीतिक संकट भी लगातार गहरा रहा है। लगातार वहां पर राजनीतिक तस्वीर बदल रही है। आपको बता दें कि रानिल विक्रमसिंघे जो कि प्रधानमंत्री हुआ करते थे, अब वो राष्ट्रपति बन चुके हैं। इसके बाद प्रधानमंत्री पद के लिए नए चेहरे की तलाश की जा रही थी। आपको बता दें कि अब श्रीलंका को अपना नया प्रधानमंत्री भी मिल चुका है। वरिष्ठ नेता Dinesh Gunawardena को श्रीलंका का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि श्रीलंका के नए राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने शुक्रवार को अपने मंत्रिमंडल को शपथ दिलाई। गुणवर्धने को अप्रैल में पूर्व राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के कार्यकाल के दौरान गृह मंत्री बनाया गया था। वो विदेश मंत्री और शिक्षा मंत्री के तौर पर भी अपनी सेवाएं श्रीलंका सरकार में दे चुके हैं। विक्रमसिंघे के राष्ट्रपति बनने के बाद प्रधानमंत्री पद खाली हो गया था। छह बार प्रधानमंत्री रह चुके रानिल विक्रमसिंघे ने बृहस्पतिवार को देश के आठवें राष्ट्रपति के तौर पर शपथ ली थी। उन्होंने देश के सामने आ रहे अभूतपूर्व आर्थिक संकट को दूर करने के लिए सभी दलों से मिलकर काम करने के लिए रिक्वेस्ट की थी। अब फिलहाल नया प्रधानमंत्री भी देश को मिल चुका है, तो उम्मीद यही कि देश की स्थिति आगे चलकर सुधर जाएगी। आपको बता दें कि संसद सत्र के शुरू होने पर सरकार पर सहमति बनने तक पिछला मंत्रिमंडल काम करता रहेगा और इसके बाद मंत्रिमंडल में फेरबदल होगा और विस्तार किया जाएगा। अधिकारियों ने बताया कि विक्रमसिंघे सर्वदलीय सरकार का गठन करेंगे। छह बार प्रधानमंत्री रह चुके रानिल विक्रमसिंघे को बुधवार को सांसदों ने राष्ट्रपति चुन लिया था। विक्रमसिंघे के राष्ट्रपति बनने के बाद से उम्मीद की जा रही है कि देश में जो संकट है, सबसे ज्यादा कैश का संकट है, वो सॉल्व हो जाएगा। इसके अलावा ईंधन का बड़ा संकट है, वो भी सॉल्व हो जाएगा। लेकिन देखना होगा कि क्या कुछ होता है। इस बीच प्रधानमंत्री के आधिकारिक आवास के बाहर अप्रैल से डेरा डाले प्रदर्शनकारियों के समूह ने कहा कि वो अपने विरोध प्रदर्शन को अब समाप्त कर देंगे और सरकार के साथ आने की बात जनता ने कही है। तो बहुत राहत की खबर है श्रीलंका के लिए कि प्रदर्शनकारियों ने अब कह दिया है कि देश को नया राष्ट्रपति मिल चुका है, देश को नया प्रधानमंत्री मिल चुका है, तो वो अपना प्रदर्शन समाप्त करेंगे, लेकिन इस के आश्वासन के साथ कि देश की स्थिति जल्दी से ठीक कर दी जाएगी। जो भी आर्थिक संकट चल रहा है वो ठीक कर लिया जाएगा। ईंधन नकदी की जो दिक्कत है उन सब पर विचार विमर्श करके धीरे-धीरे उसे भी सही कर लिया जाएगा। और सबसे बड़ी बात जनता ने यह कही है कि आटा, दाल, चावल ये मुहैया होगी तो हम लोग प्रदर्शन नहीं करेंगे। उसके बाद देश की स्थिति ठीक होने में हम इंतजार करेंगे और हम भी अपना योगदान देंगे। फिलहाल देश की स्थिति कब ठीक होगी, लंका कब शांत होगी, ये देखना होगा। लेकिन अब जिस तरीके से खबरें आ रही हैं कि नए राष्ट्रपति, नए प्रधानमंत्री मिलने के बाद जनता ने कहा है कि हम प्रदर्शन समाप्त कर देंगे, राष्ट्रपति भवन भी खाली कर देंगे और प्रधानमंत्री आवास भी। उसके बाद से उम्मीदें यही कि सब कुछ श्रीलंका में ठीक हो जाएगा। लेकिन इस वक्त की खबर यही है कि श्रीलंका को Dinesh Gunawardena के रूप में अपना नया प्रधानमंत्री मिल गया है।